हेलो दोस्तों वेलकॉम बेग डू मानु ब्लोग में आई आज का हमारा ब्लोग बहुत ही पोट्रेट होना है क्योंकि गाउं का लाइफ एस्टाल दिखाएंगे गाउं में कितना अच्छा क्या क्या चीज है इस सब का मतलब भीव दिखा रहे हैं और सबसे पहले बता दें कि इसमें हमनों चलिएंगे बजर्ण के मतलब चक वेल जाना है तो वाँ पर चले तो वहां क всп Train कुछ मतलब भीव दिखाएंगे और उससे पहले इधर का मतलब में अलोक्त का सब मतलब जैत त्क्तंअ क्या चीजं कर रहें प्या भीज्ञारे ता यह वीडियो में रही इस दो परसानों तफसी का होगा और इधर से भी दिख लीजिए आई पास से चाहिए पास से दिखा रहे हैं कि देख लेजिए इसमें गाड़ी जाएगा तो बीना गाड़ी गिरे हुए मतलब फसे हुए निकल नहीं सकता है यह रोड़ी परसानों तफसी का स्थिति है कितना भ्यानों कि स्थिति है और देखिए यहां पर एक भाई साहिब मतलब बाइक लेकर आ रहे हैं देखिए कितना मतलब रोड़ गंभीर मतलब इस्थिति से गुजर रहा है तो देखिए इस्थिति से कितना मतलब गुजरते हुए जा रहे हैं और देखिए इसमें कितना बाइक मतलब मतलब दिक्कत हो रहा है और यह देखिए बलो रहा है तो यह कितना मतलब हालत मतलब रदी है इस रोड का और इसी रोड में मतलब जाना है हर आदमी को तो देख लिए पांक को कितना मतलब हो चुका है तो और आगे चल रहे हैं मतलब आगे चलेंगे हम लोग बाइक से तो मतल जी तूंएस में देखिए कितना मतलब यह मतलब डाश्त देस थी जयुदक इफरोडे में मतलब गाड़ेिक कितना अपर दिक्का साने कुल द भाएन कि आ इइ देखिए फ़ितु कित्ना मतलब जो कि दिसस्ती करा एक कि एself शुद सुद दिच्वा करें उसका भी तो आइए वीडियो मिल्ट तो आइए दोस्तों और यह हांसे भी देख लिए मतलब रोड का कि चतरह हाल है और देंग लिए पैने लिए को दिक्कत हो रहा है निकालने में जा अफ्ञे कर से अब 24 रृएन हो जाना है कारेंगे जही करेंगे और इसस सुन थे संविन भी देख लिएंगि और पानी थे कितना सब्साहिए हो आहें लौट cad और दोस्तों यहां पर देखिने कितना पानी लगा हुआ इसमें पुछा का पुरा डूब जाएगा तो आए दोस्तों अभीन भी देखे गाउं का मतलब हम लोग पुरा आधा गाउं में आ चुके हैं तो भी अभी रोड का इस्तिति सही नहीं है तो आए और देखिया आप मतलब आच्छा भी वार आए क्योंकि इधर आच्छा रोड है तो गाउं से अब हम लोग निकलने वाले हैं क्योंकि आधा पार कर चुके हैं शिआ ऐस रोड को पानी तो अक्ट नहीं है आ सकति है और देखिया यहां से चालू आघि अए निकले में तो भी हम न उन्युब्लेगे ट्रटक पानी निकले बीमिले के टृए पागा पागा दिख्गें गाहाँ से निकलने को बाद में आच्छा रूड मिल लगता है गाहाँ में आईएगा तो फिनकेरे नहीं जाएगे यहां पर दोस्तों देखिए यहां से अब रूड मतलब आच्छा मिलने वाला है क्योंकि हम लोग जा रहे हैं बजरों को मठोड़ तो यहीं इसकूल है कि वह कतार रूपे लगी तो और इधर देखिएं कितना मतलब आच्छा मतलब यहां से अच्छा रूड चालू होगा किनकता है तो यह दो स्टों मतलब आज रहे हम उतना ही टोट का मतलब आधा गाउओ का मतलब दिखा दिए